क्या आपको पता है कि इतिहास का सबसे प्रिसिद मोबाइल फोन कौन सा है और साथ ही आज आज आपको बताएंगे एक ऐसे वाटर प्योरी फायर के बारे में जिसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे साथ ही लाइका की एक ऐसे रहसे के बारे में आपको बताएंगे जिसे सुनकर आपकी भी आँखों में आसु आ जाएंगे तो वीडियो को बिना स्किप करें पूरा देखें तो अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन आउन करने ताकि आपको मिले हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले बढ़ते हैं अपनी वीडियो की और So let's get started दोस्तो आप लाइका को तो जानते ही होंगे लाइका ही वो पहला कुटा था जिसने अंतरिक्ष को सबसे पहले देखा था लेकिन क्या आपको पता है कि लाइका ने हमारे लिए कितनी बड़ी कुर्वानी दी थी आपको ये बात नहीं पता होगी कि लाइका जिस स्पेस क्राफ्ट की मदद से अंतरिक्ष में गया था उसे वन वे ट्रिप के लिए बनाया गया था यानि कि वो स्पेस क्राफ्ट अंतरिक्ष में तो जा सकता था लेकिन वापस अंतरिक्ष से धर्ती पर नहीं आ सकता था जब लाइका अंतरिक्ष में पहुँचा तो उसके कुछ समय बाद ही लाइका का स्पेस क्राफ्ट ओवर हीट ओकर फट गया और लाइका की मौत हो गई आज लाइका ही है जिसके कारण हम एस्टरोनॉमी के छेतर में इतने आगे बढ़ चुके हैं लाइका के लिए एक लाइक तो बनता है जब इनसान ही इनसान की जान का दुश्मन बन जाए तो इससे बहानक इस्तिती क्या हो सकती है ऐसी ही एक घटना हुई थी जपान में जिसने पूरी मानव जाती को हिला कर रख दिया था 6 अगस 1945 हीरोशीमा बॉम अटैक जिसने पूरे जपान को तभा कर दिया था और लाइकों लोगों ने अपनी जान इसमें गवा दी थी जिसे देखते हुए 1964 में वहां के लोगों ने हीरोशीमा पीस फ्लेम यानी शांती की जवाला का निर्मान किया जो आज तक चल रही है और यह जब तक जलती रहेगी जब तक इस धर्ती पर सारे नुक्लियर बॉम्स खतम ना हो जाएं यह जवाला लोगों के लिए सबक भी है और उन्हें यह याद भी दिलाती रहेगी कि कैसे एक बॉम्स ने कितने मासूम लोगों को बिना किसी कारण मार दिया था सिर्फ और सिर्फ एक इंसान के कारण फैक्ट नमबर फाइव वाटर पॉलिशन के बढ़ते कारण के वज़ा से आज बजार में वाटर प्योरिफायर की बहुत सारी वेराइटीज उपलब्द हैं लेकिन आज मैं जिस वाटर प्योरिफायर के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ उसे जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे इस वाटर प्योरिफायर को देखिए इसका नाम है लाइफ स्ट्रॉफ फिल्टर जिसे इस तरह से डिजाइन करा गया है कि इसे आप अपने साथ लेकर चल सकते हैं यह छोटा सा दिखने वाला फिल्टर पानी को 99.99% तक फिल्टर कर देता है तो अगर आप कहीं लॉंग रूट पर ट्रैवल कर रहे हैं या कहीं ऐसी जगा पर जा रहे हैं जहां पर साफ पानी मिलने की परेशानी आपको हो सकती है तो आप इसका इस्तमाद जरूर करें दोस्तो आपने ज़ादत है जानवरों का गुसा ही देखा होगा लेकिन आज जिस जानवर के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस जानवर का खुश मिज़ास वेवार ही उसकी पहचान है तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं इस जानवर को देखिए इसका नाम है कौाका वेस्टन आउस्टेलिया में पाई जाने वाला यह जानवर बहुत खुश मिज़ास वेवार का होता है इसकी यह मुसकान ही लोगों को इसकी और आकरशित करती है यह जानवर शाकाहारी होते हैं जो भी विजिटर इसको देखने आते हैं वेस के साथ सेलफी ना लें ऐसा हुई नहीं सकता दोस्तो अगर आपने हमें इस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर जाकर हमें इस्टाग्राम पर फॉलो करें ताकि आने वाली नई वीडियो के बारे में हम आपको इंस्ट्राग्राम पर पहले ही पता सकें आज के समय में हमारे दिमाख में एक बात पैठी हुई है कि गोरा होना ही सुन्दरता की पहचान है अगर आप गोरे हैं तो सुन्दर है तो आज मैं आपका यह ब्रह्म भी मिटा देता हूँ आपकी स्क्रीन पर दिख रही यह लेडी सुडैनीज मॉडल नियाकीम है इनका नाम गिनीज बुक ओफ वर्ल रिकॉर्ड में शामिल है इनकी है डार्क स्किन ही इनकी पहचान है नियाकीम दुनिया की सबसे सुंदर मॉडलों में से एक हैं और पूरे विश्व में बहुत प्रिसित हैं तो देखा आपने कि गूरा होना ही सब कुछ नहीं होता दोस्तों आपने बहुत तरह के वाटर टैंक देखे होंगे लेकिन आज जिन वाटर टैंक के बारे में हम आपको बताएंगे वह आपने आज से पहले कभी नहीं देखे होंगे तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे इन वाटर टैंक को देखिए यह यूनीक स्टाइल के वाटर टैंक मौजूद हैं पंजाब के जालंदर में वहाँ के स्थानिय लोगों ने अपने वाटर टैंक को अलग-अलग आकरती देकर बनाया है वहाँ के लोगों का यह यूनीक स्टाइल पूरे विशों में प्रसिद है दोस्तो अगर आपसे पूछा जाए कि इतियास में किस मॉबाइल फोन की सबसे ज़्यादा डिमांड रही या ऐसा कह लिजिए कि किस मॉबाइल फोन की सबसे ज़्यादा विक्री हुई है तो आप भी सोच में पढ़ जाएंगे आपकी स्क्रीन पर दिख रहे इस मॉबाइल को गौर से देखिए इसका नाम है नोकिया 110 या ऐसे कह लिजिए नोकिया 1100 आप में से बहुत से लोगों ने इस मॉबाइल फोन को चलाया होगा और अगर ना भी चलाया हो तो आप इसे अच्छी तरह से पहचानते तो जरूर होगे आपको जानकर हैरानी होगी कि नोकिया 1100 ने अपनी 2500 मिलियन यानी की 18 अरब 47 करूर 43 लाख 45 हजार यूनिट अभी तक सेल करती है इतनी बड़ी मॉबाइल फोन की बिक्री इत्यास में अब तक कभी नहीं हुई उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें साथ ही अपना बेस्ट फैक्ट हमें कमेट करकर जरूर बताएं मिलते हैं एक और नई इंटरस्टिंग वीडियो के साथ जब तक के लिए जै हिन जै भारत